नमस्कार दोस्तों पोल्सकाई में आपका सौगत है ठंड में मौसम में अक्सर बालों को धोना काफी मुश्किल का काम लगता है दरसल सर्दियों में बाल धोने के बाद उन्हें सुकाना काफी मुश्किल होता है गिले बालों की वज़ा से अक्सर ठंड लगने की आशंका बनी रहती है। ऐसे में कई महिलाएं कम समय में अपने बालों में सुखाने के लिए ब्लो ड्रायर का इस्तेमाल करती हैं। लेकिन लगतार ड्रायर का इस्तेमाल करने से आपके बालों को नुकसान पहुँच सकता है। साथी कई बार ऐसा भी होता है कि कई मौकों पर आपके पास ड्रायर होता ही नहीं है। ऐसे में अगर आप बिना ड्रायर के अपने बाल सुखाने का कोई option ढून रहे हैं तो हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे तरीकों के बारे में जिनकी मदद से आप आसानी से अपने बालों को बिना ड्रायर के सुखा सकते हैं सबसे पहला तरीका है टी-शिर्ट या रुमाल का इस्तिमाल आप मेंसे कई लोग अपने बालों को सुखाने के लिए तौलिया का इस्तिमाल करते होंगे और कंगी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं बालो को मॉइस्चुराइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला कंडेशनर आपके गीले हेर्स को सुखाने में भी काफी कारगर है दरसल बाल में लगा सिलिकॉन पानी को बालो पर ठहरने नहीं देता जिसकी वज़ा से पानी बालो से जल्दी गिर जाता है कंडेशनर लगाने की साथ ही मोटे दानत वाली कंगी का इस्तेमाल भी फायदे मन होगा इससे ना सिर्फ बालो में सही तरीके से कंडेशनर लग पाएगा बलकि आपके हेर्स भी आसानी से सूख जाएंगे इसके लबा माइक्रो फाइबर तॉलियों का भी इस्तिमाल आप कर सकते हैं कई लोगों का मानना है कि तॉलियों की मदद से बाल जल्दी सूखते हैं लेकिन ये पूरी तना सच नहीं है दरसल तॉलियों से बाल पोँचने पर फ्रिक्षन की वज़ा से बाल तूटने लगते हैं ऐसे में अगर आप तॉलिया की जगा माइक्रो फाइबर वाले कपड़े का इस्तिमाल करते हैं तो ये ज्यादा फायदे मन होगा Microfiber cloth का soft texture पानी को जल्दी सोखने की शमता रखता है साथ ही इससे बालों में friction भी कम होगा जिससे वो तूटेंगे नहीं इसके लावा नहाते समय ही आप बालों में से पानी निकाल सकते हैं अगर आप अपने बाल जल्दी सुखना चाहते हैं तो इसके लिए कोशिश करें कि अपना हाते समय ही बातरूम में बालों से अत्रिक्त पानी निकाल देए इसके लिए हेर वाश करने के बाद हातों की मदद से अपने बालों को दबाते हुए ज़्यादा से ज़्यादा पानी निकाल दे ऐसा करने से हवा और धूप के संपर्क में आकर आपके बाल अपने आप जल्दी सूख जाएंगे फिलाल इस वीडियो में अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें